जैस्मीन जी, एक और सवाल है जिसका जवाब मैं आपसे जानना चाह रही हूं। जब से arvind kejriwal गिरफ्तार हुए हैं, आप, आपकी पार्टी के तमाम नेता और इंडिया गठबंधन के भी जितने भी नेता हैं कह रहे हैं लोकतंत्र की हत्या हो गई। चुनाव से पहले किसी मुख्यमंत्री को ऐसे गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, चुनाव आचार संहिता लग रही है तो मुख्यमंत्री को गिरफ्तार कैसे कर लिया गया? ये प्रश्न क्यों? क्या कानून चुनाव आचार संहिता देखता है इस देश का?
देखिए, कानून के तहत अगर आज ईडी या सीबीआई या सारी केंद्रीय एजेंसियां काम करती होती तो आज दुनिया भर में जितने भी डेमोक्रेटिक नेशंस हैं उनकी प्रेस आज इंटरनेशनल मीडिया खोल के देख लीजिए, सब जगह पे यही आपको दिखे, दिखेगा कि भारत के लोकतंत्र के ऊपर प्रहार हो रहा है। केवल एक विपक्षी पार्टी नहीं है, तमाम विपक्षी पार्टियों के नेताओं को आप चाहते ही नहीं कि चुनाव एक समान फ्री एंड फेयर इलेक्शंस जो होते हैं कि सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, ये लोकतंत्र का एक सिद्धांत है।
हम्म।
लेकिन मोदी जी इतना डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं कि कहीं किसी पार्टी का चंदा काट देते हैं, कहीं किसी पार्टी के टॉप चार नेता को अंदर डाल देते हैं। ये देश के इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ। और चलिए, अगर आपने कन्विक्शन ऑब्टेन कर लिया होता, आपने ट्रायल कंक्लूड करके किसी को जेल में डालते, वो अलग बात है। एक ऐसा मैटर जिसको आप दो साल से खींचते जा रहे हो, खींचते जा रहे हो, और चार लोगों को, चार शीर्ष नेता, नेताओं को आम आदमी पार्टी के आपने जेल में डाल दिया और अब तक एक रुपए की उगवाई नहीं हुई, तो लोकतंत्र खत्म नहीं हो रहा है तो ये क्या हो रहा है? और हमारे आंखों के सामने सरेआम कत्ल हो रहा है, कत्लेआम हो रहा है, और उसके साथ साथ ये जो वसूली गैंग बना के रखा है इलेक्टोरल बॉन्ड चंदे के थ्रू, जिन जिन शराब कारोबारियों के ऊपर आपने आरोप लगाया, ईडी ने अरेस्ट किया, अब पता चलता है कि बीजेपी को वो चंदा दे रहे थे। अरे भाई साहब, देश के लोगों को बेवकूफ बनाना बंद करिए।
हम्म।
विपक्ष के साथ अगर आप में दम है तो चुनाव के रण में आइए ना, पिच पर आके चुनाव लड़िए। ये क्या बात हुई कि चुनाव हम आपको खेलने नहीं देंगे, चुनाव से पहले आपके सारे नेताओं को जेल में डाल देंगे? इतना डर, इतनी बौखलाहट, और यही आ, कारण है प्राची जी कि आज देश की जनता, देखिए इसका जवाब हमें नहीं देना है, देश की जनता देख रही है।
ठीक।
भारत का लोकतंत्र पे थोड़े काले बादल मंडरा सकते हैं, लेकिन देश की जनता और देश के जस्टिस सिस्टम पे हमें पूरा यकीन है। आपने एक सवाल पूछा पीएमएलए कानून के ऊपर, मैं, मैं बस कुछ ही सेकंड में इसका जवाब दे देता हूं।
कहाँ पूछा आपने तो पूछा ही नहीं।
हाँ।
नहीं, ये जो आपने कहा कि बेल क्यों नहीं मिल रही है, है ना, आपने बेल की बात हुई कि दो साल से, और ये तमाम चीजें जो ये कह रहे हैं, देखिए आपके दर्शकों को समझना होगा पीएमएलए कानून किस लिए बना था।
हाँ, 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 हाँ। जी, जी, जी।
ये बना था टेररिस्ट से लड़ने के लिए, नारकोटिक्स के लोगों से लड़ने के लिए, और इसलिए उसमें ऐसे प्रावधान रखे हैं कि जिसमें बेल मिलना असंभव है।
हम्म।
आपको नॉर्मली क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम चलता है कि you are innocent until you are proven guilty, लेकिन पीएमएलए में यह होता है कि आप गिल्टी हो, सरकार में इतनी ताकतें हैं कि आपको जेल में डाल दे, और जब तक ट्रायल कंप्लीट नहीं होता आप तक आप, आप जेल में रखे रहोगे।
ठीक है। अच्छा, आप ठीक है, जवाब दीजिए शिवम त्यागी जी।
और इसी कारण है कि ये, ये, ये पॉलिटिकल ओपोनेंट्स पे आप डाल के पीएमएलए के अंदर आप इनको जेल में डाल रहे हो।
आप पीएमएलए की शक्तियों की एक तो एक तो हाँ ठीक है, पीएमएलए की शक्तियों का आप दुरुपयोग कर रहे हैं। आपको पता है पीएमएलए एक्ट जो है वो बहुत स्ट्रांग है, इसलिए आप उसका फायदा उठाकर नेताओं को एक एक करके जेल में डाल रहे हैं।
हम्म,
जब सामने विपक्षी नहीं होगा, आपके सामने प्रतिद्वंदी नहीं होगा, तो कैसे मजा आएगा आपको इलेक्शन में लड़ने का?
हम्म, मैंने कहा ना, आम आदमी पॉकेट मार, ये इतने झुट्टा पार्टी है। अभी ये ये कह रहे हैं ना, बेल नहीं मिलता। एक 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 पैरा कोट कर देता हूं क्योंकि एक दिन का तो मिला है। सारी चीजें होने के बाद कोर्ट ने एक ला, लास्ट रिमार्क दिया हुआ है यहां पर मनीष सिसोदिया के केस में। However at the same time this court feels that the petitioner should go an opportunity to see and meet his wife. Therefore, for one day, as per the convenience of Mrs. Seema Sisodia, the petitioner be taken to the residence hospital if she or he is admitted from 10 a.m. to 5 p.m. custody. दिया ना सिंपैथी ग्राउंड पर बेल दिया ना, एक दिन का टाइम दिया ना कोर्ट ने मनीष सिसोदिया जी को अपनी धर्मपत्नी से मिलने जाने के लिए। अगर आपके ग्राउंड्स में फैक्ट्स होते तो कहीं ना कहीं आपको वो भी मिल मिलता, लेकिन है नहीं भाई। और दूसरा, इन्होंने एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज कही कि ऐसा तो देश ने कभी देखा ही नहीं, ऐसी तो तानाशाही रही नहीं। अब भाई इतिहास नहीं पढ़ते, मेरी गलती थोड़ी ना है। इस देश में तो क्या क्या हुआ है, एक एक प्राइम मिनिस्टर ने अड़तीस अड़तीस सरकारें एक साथ गिरा दी, आप क्या जानते हैं? इस देश में तो पूरे देश को जेल बना दिया, आप क्या जानते हैं? विपक्ष के नेताओं को किस तरीके से जेल में डाला गया।
आपने क्या कर दिया है सारे देश के गवर्नरों के साथ?
लेकिन लेकिन रुकिए ना जरा, रुकिए प्लीज, आप इनको रोकेंगे, प्लीज आप इनको रोकेंगे, बीच में नहीं, बीच में नहीं, आपके साथ कोई
एमएलए एमपी को जो खुलेआम खरीदी चल रही है वो क्या चल रहा है?
जैस्मिन जी एक एक करके, एक एक करके।
बोलता नहीं। मेरे देश के प्रधानमंत्री को बारह-बारह घंटे इन्वेस्टिगेट किया गया जो आज है। मेरे देश के गृह मंत्री को जेल भी डाला गया और दूसरी सरकारों में डाला गया। तीन महीने, सुनिए अब इनको प्लीज, ये बीच में बेचैनी क्यों है इतनी, बेचैनी क्यों है इतनी?
तड़ीपार भी बनाया गया, बोलिए बोलिए, तड़ीपार भी बनाया गया आपके गृह मंत्री को, बोलिए ना।
लेकिन लेकिन तीन महीने के अंदर बेल भी मिली, आउट ऑफ स्टेट केस भी चला, वो बाहर भी आए और बरी भी हुए।
अच्छा जैस्मिन जी रुक जाइए।
मेरे देश के प्रधानमंत्री भी आई हुए। जब बाहर आते थे तो सीना चौड़ा करके कहते थे कि मैं इस देश के कानून को मानता हूं, उसमें पूरा विश्वास रखता हूं और बरी होकर आऊंगा, और भी कुछ कोऑपरेशन चाहिए दूंगा। ये काले कपड़े पहनकर एकदम आ जाते हैं, सड़कों पर लेटना शुरू करना, ड्रामा करना, करिए, हमें परेशानी नहीं है। लेकिन कोर्ट में भी साबित करना पड़ेगा कि आप बहुत ही ईमानदार लोग हैं। अब आगे आ जाता है, इन्होंने एक और चीज कही कि अगर कन्विक्शन ऑब्टेन कर ली होती तो अलग बात था, चलिए तब तो आप कह देते हम भ्रष्टाचारी हैं। लालू प्रसाद यादव ने तो कन्विक्शन ऑब्टेन कर लिया ना भाई, कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हो, बस नहीं चल रहा आपका, वरना विलय कर लो आप पार्टी अपनी, उसमें आपके लिए कोई फर्क नहीं पड़ता और आपके लिए कोई एजेंडा नहीं है। जहां देखा भ्रष्टाचार वहां सारे ऐसे जुड़ जाते हो, चाहे कन्विक्शन हुई हो ना हुई हो। ये चोरियां हैं आपकी।